डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है Atal innovation mission 2.0। हाल ही में केंद्र सरकार ने अटल नवाचार मिशन को 31 मार्च 2028 तक जारी रखने की मंजूरी दी है। इसके कार्यक्षेत्र का दायरा बढ़ाते हुए और इसके लिए 2750 करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है। इस बढ़े हुए कार्यकाल को अटल नवाचार मिशन 2.0 के नाम से जाना जाएगा। इस विस्तार से एम 1.0 के द्वारा संचालित innovation हब्स, लैब्स और सेंटरों की संख्या में वृद्धि होगी। यह कदम स्टार्टअप्स और उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण है, जिससे भारत के युवा अधिक से अधिक नवाचार कर सकेंगे। इसे तीन कारकों से भारत के नवाचार और उद्यमिता पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूत करने के लिए डिजाइन किया गया है। इनमें इनपुट बढ़ाकर सफलता दर या थ्रूपुट में सुधार करके और आउटपुट की गुणवत्ता में सुधार करके तरीके शामिल हैं। यह डिजिटल इंडिया और मेक इन इंडिया जैसी सरकार के अन्य पहलों के साथ समन्वय स्थापित करेगा। बता दें कि ग्लोबल innovation इंडेक्स 2024 में भारत उनतालीसवें स्थान पर है और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम है। वहीं एम 2.0 से भारत की वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता में और वृद्धि होने की उम्मीद है। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अब यूपीएससी का हब होगा नोएडा, क्योंकि Drishti IAS मुखर्जी नगर की क्लासेस अब नोएडा में शिफ्ट हो चुकी हैं। हमारा पता है C-171/2, ब्लॉक A, सेक्टर-15, नोएडा, यूपी, नोएडा सेक्टर-15 मेट्रो स्टेशन के पास। लोकेशन के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। अधिक जानकारी के लिए 9311 406 440 नंबर पर कॉल करें। अगर आप हमारे काउंसलर से कॉल बैक चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए फॉर्म को भरें। तो यूपीएससी की तैयारी के लिए मुखर्जी नगर नहीं, नोएडा चले। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं अटल नवाचार मिशन यानी एम के बारे में। यह भारत सरकार की एक प्रमुख पहल है। इसे नीति आयोग द्वारा संचालित किया जा रहा है। इसकी स्थापना वर्ष 2016 में की गई थी। इसका उद्देश्य देश में नवाचार और उद्यमिता को बढ़ावा देना है। यह स्कूलों, कॉलेजों और स्टार्टअप्स के माध्यम से नए विचारों को प्रोत्साहित करता है। इसके अंतर्गत Atal tinkering labs, Atal innovation centre और अटल सीनियर लिविंग इंस्टीट्यूट जैसे विभिन्न कार्यक्रम संचालित किए जाते हैं। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। अटल नवाचार मिशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसकी शुरुआत 2016 में की गई थी। दो, इसे नीति आयोग द्वारा संचालित किया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।